नमस्कार, एस्टो तक में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ प्रवेण मिस्टर 14 अक्टूबर की रात में शूर ग्रहन लग रहा है ये ग्रहन कन्या राश्य में लग रहा है तो आपके उपर क्या असर डालेगा, आपकी राशी पर क्या असर होगा राशी अनुसार क्या उपाय करना चाहिए, इस पर आज विस्तार से चर्चा करेंगे तो सबसे पहले आपको बता दें कि ये जो ग्रहन है, 14 अक्टूबर को रात को 8 बज कर 34 मिनट में लगेगा और देर रात जब 15 अक्टूबर लग जाएगी तो रात को 2 बज कर 25 मिनट में समाप्त हो जाएगा ये ग्रहन कन्या राशी और चित्रा नच्छत्र में लग रहा है तो कौन-कौन सी राशी को कैसे प्रभावित करेगा, क्या आसर होगा, क्या उपाय करना चाहिए आईए जानते हैं तो सबसे पहले आपको बता देते हैं मेश राशी वालों के लिए ये जो शूर ग्रहन है ये लग रहा है तो कैसा होगा उसके पहले आपको ये बता दें कि देखें ये ग्रहन भारत में नहीं दिखाई दे रहा है तो भारत में सूतक नहीं लगेगा और सूतक के नियम लागू नहीं होगे, इसलिए भारत के लोगों को ज्यादा परिशान होने की जरूदत नहीं है, लेकिन क्योंकि खगोली घटना है, ग्रहन लग रहा है शूरे पर तो राशियों पर इसका अथर जरूर होता है, तो राश मेश राशी वालों के लिए सलाह यही कि आगे आने वाले एक महीने तक किसी से लड़ाई जगड़ा ना हो इस बात का ख्याल रखें किसी से बेवजय उल्जे नहीं कोट केस ना बढ़े किसी के सांथ लड़ाई जगड़ा कोट तक ना पहुंचे इस बात का ध्यान रखना है उधार लेंदेन से बचना है और अपने स्वास्त को लेकर के सावधान रखना है रहना है अपना खान पान ठीक रखना है इस्तिती अनुकूल किन के लिए होगी मेश राशी के जो चात रहे हैं जो प्रतियोगिता परिक्षा की तियारी कर रहे हैं तो उनको प्रतियोगिता विजय भी मिलेगी मेश राशी वालों को शत्रू परास्तों के तो इन सब बातों का ध्यान लखना है और सावधान होकर के पूरा महिना आपको चलना है उपाय क्या करें जिससे की परिशानी कम से कम हो तो मेश राशी वालों को ग्रहन के बाद जब यह ग्रहन समाप्थ हो जाएगा सुबह देर रात दो बज कर पच्चिस मिनिट को तो उसके बाद अगले दिन पंदरा तारिक से नौरातर भी शुरू हो रहें तो सुबह आप जो है श्नान करके किसी गरीब को गुड का दान करते हैं कम से कम एक किलो गुड का दान कर दें तो अच्छा रहेगा और नियमेत रूप से आगे आने वाले एक महिने तक प्रति दिन हनुमान चालीसा पड़ते रहें तो आपके लिए इस ग्रहन से कोई नेगेटिव फल नहीं बनेगे बारी आगई अब ब्रश राशी की ब्रश राशी से पांचवे घर में ये ग्रहन लग रहा है ब्रश राशी वाले अपनी जो योजनाएं बनाएं बहुत स्ट्रॉंग तरीके से बनाएं आपकी योजनाओं में बाधा सकती है मन में नेगेटिव विचार हावी हो सकते हैं इसलिए मन को बहुत शांत रखें धैर रखने का समय है और कारेच्छेत्र में खास करके यदि आप कोई प्रापर्टी खरीदना चाहते हैं अगर आप कोई इंवेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बहुत सावधानी से सोच समझ के आपको करने की सलाह दी जाती है संतान से सपोर्ट मिलेगी घर की जो परिशानिया है वो दूर होंगी तो बहुत जादा नेगेटिव इफेक्ट आपके लिए नहीं रहेगा बस थोड़ा सा इलर्ट रहने की आवश्यक्ता है उपाय क्या करें ब्रश राशी वाले पंद्रा तारीक को अगले दिन सुबह श्नान करके किसी गरीब को एक किलो चावल का दान करें तो आपके लिए बहुत शुब होगा बारी आगई अब मिथुन राशी की मिथुन राशी से चौथे घर में ये ग्रहन लगने जा रहा है तो मिथुन राशी वालों के लिए सलाह ये है कि आप ही की मिथुन राशी का स्वामी बुद्ध होता है और कन्या राशी का स्वामी बुद्ध होता है कन्या राशी में ये ग्रहन लग रहा है बुद्ध वहीं बैठे हुए हैं कन्या राशी में शूरी भी बैठे हैं चंद्रमा भी बैठे हैं तो आपके लिए सला है ये कि मन में बेवज़े की बेचैनी न बढ़ने दे हर किसी के प्रती नकरात्मक विचार न रखे पॉजिटिव सोच के साथ काम करने का समय होगा बड़े फैसले अभी आगे आने वाले एक महने तक ना करें खासकर प्रॉपर्टी न खरीदें घर वालों से रिस्तेदारों से किसी बात को लेकर के उल्जन न होने पाए इस बात का ख्याल रखें करियर आपका ठीक होगा ऐसी कोई परिशानी नहीं आने वाली है उपाय क्या करना है इस्नान करके अगले दिन सुब़े 15 तारी को किसी गरीब को हरे फल का दान कर दें जैसे आपको इस समय संत्रा मिल जाएगा समय मिल जाएगी तो किसी गरीब को दान करेंगे तो बहुत शुब होगा बारी आगे अब करक राशी की करक राशी का सौमी चंदरमा और शूरी दोनों कन्या राशी में बैठे हुए हैं आम आवश्या की दिन ये ग्रहन लग रहा है और करक राशी से तीसरे घर में लग रहा है सलाह ये है कि आगे आने वाले पंदरा दिनों तक जल्द वाजी में भी कोई फैसला न करें जो भी डिसीजन लेना है अपने परिवार से अपने सुभशिंतकों से सलाह लेकर करना है और मन में बेवजह के उल्जन वाले विचार नहीं सजोने है करक राशी वालों के लिए सलाह ये है कि किसी के भरोसे कोई काम ना छोड़े जो भी काम करना है खुद करना है और अगर आप खुद नहीं कर पा रहे हैं तो उसकी निगरानी प्रॉपर तरीके से करती रहना है क्योंकि अगर किसी के भरोसे छोड़ेंगे तो उसके तक आपका काम बिगड जाए या नुकसान हो जाए करक राशी वालों लंबी दूरी की यात्रा से आगे आने वाले 15 दिनों तक बचे उपाय क्या करें इश्नान करने के बाद किसी गरीब को एक किलो दूद का दान 15 तारी को कर दें तो आपके लिए अच्छा रहेगा बारी आगई अब सिंग राशी की सिंग राशी वालों के लिए सलाह ये आपकी राशी से दूसरे घर में कन्या राशी में शूर ग्रहन लग रहा है तो सिंग राशी वालों को सलाह ये है कि शूर ग्रहन के बाद 15 तारिक को आपको जो दान बता रहे हैं वो कर दीजेगा और अपनी वानी पर विशेश रूप से नियंतरन रखेगा पहली सलाह वानी पर नियंतरन रखेगा दूसरा जो लोग एजुकेशन से जुड़े हुए हैं आलश्य ना करें अपनी पढ़ाई में छात्रों के लिए खास करके सलाह है जो कम्प्टेटिव एक्जाम देने वाले हैं उनके लिए सलाह है कि आलश्य ना करें प्रापर्टी से संबंधित कोई भी डिसीजन प्रापर्टी खरीदना वेंचना उससे संबंधित काम आगे आने वाले एक महिने तक ना करें तो सिंगराशी वालों के लिए अच्छा रहेगा आपकी वाणी आपके शत्रु बना सकती है घर वालों से मत भेद बढ़ा सकती है इसलिए वाणी का बिलकुल संतुलित उप्योग करें कम जे कम बोलें तो बहुत अच्छा रहेगा मानसिक तनाव बढ़ सकता है तो वो बढ़ेगा आपके वेवहार की वज़े से तो अपना वेवहार भी नम्र रखेगा उपाय क्या करें विष्णान करने के बाद 15 तारिक की सुबह किसी गरीब को एक किलो गुर का दान करें और आप हनुमान 40 पढ़ें और प्रते दिन भगवान शूरे को अर्ग दें तो बहुत शुब होगा बारी आगई अब करन्या राशी की करन्या राशी में ये ग्रहन लग रहा है तो करन्या राशी वाले सोच रहे होगे कि हमें बहुत परिशानी आ सकती ऐसी कोई बात नहीं है कन्या राशी में ग्रहन लग रहा है लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है ये शूरे ग्रहन ऐसा नहीं कि आपको बहुत परिशान करेगा आगे आने वाले कुछ दिनों तक खास करके एक महिने तक तीज दिनों तक ज़्यादा उतावलापन न दिखाएं बार-बार एक ही बात को ना दोहराएं चाहे आप ऑफिस में काम करते हैं या घर वालों से भी वही वही बात ना बोलें थोड़ा धैर रखें मन में बेचैनी रहेगी लेकिन बेचैनी को बेचैनी को कंट्रोल करें धैर रखने का समय है बड़े फाइनेंसियल डिसीजन नहीं लेना है कोई बड़ा लोन नहीं लेना है उधार लें देन से आगे आने वाले एक मेहने तक बचना है स्वास्त कभी से शुरूप से ख्याल लखना है अपना खान पांठीक रखी मेडिसीन ले रहे तो समय पर देते रहे उपाय क्या करना है इस्नान करके सुबह 15 अक्टूबर को आप हरे रंग के फल जैसे नास पाती है और मुसम्मी है संत्रे जो ग्रीन कलर के हैं वो ये किसी गरीब को दान करें या आप गव माता को हरा चारा भी खिला सकते हैं तो ये उपाय कर लें कन्या राशी वाले कोई डरने की जरूरत नहीं है बारी आ गई अब कन्या के बाद तुला राशी की तुला राशी वालों के लिए कैसा रहेगा यह गरेंड तुला राशी वालों को बिल्कुल भी परिशान होने की जरूरत नहीं है आपकी राशी से बार्वे घर में ये गरेंड लग रहा है तो अपने को कंट्रोल में रखेगा कर्चे अचाना बढ़ सकते हैं खर्चों को बजट में बांद के रखना है, लंबी दूरी की यात्रा से बचना है, आगे आने वाले एक महीने तक, और कोशिस ये करना है कि आपका खान पानना बिगड़े, स्वास्त का ख्याल रखना है, खर्चे, स्वास्त और यात्रा, इन तीन चीजों का आपको धिहान र शुरू हो गया नौ दिनों तक मादुर्गा की प्रति दिन जो है आरती करिए दुर्गा चालीसा का पाठ करिए किसी मंदिर जाए दर्शन करने इसमें अगर आप समय बिताएंगे तो पोजिटिविटी बढ़ेगी और ग्रहन का नेगेटिव प्रभाव आपके उपर हावी नहीं हो पाएगा पाए क्या करना है पंद्रा तारिक को इस्ञान करके किसी गरीब को एक किलो चीनी का दान शुबह-शुबह करें तो बहुत अच्छा रहेगा बारी आगे यह ब्रश्चिक राश्य की ब्रश्चिक राश्य वालों को इस ग्रहन से बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है इससे आपको कोई ऐसा नेगेटिव फल नहीं मिलेगा आप जो काम कर रहे हैं अपना डे टू डे लाइफ में वैसे ही करते रहे हैं बस ध्यान ये रखना है इगो ना बढ़े अहंकार ना बढ़े किसी के उपर बेवज़े क्रोध ना करें किसी बात को लेकर अडे रहना घर परिवार में वो उचित नहीं होगा उसकी वज़े से काम डिले हो सकते हैं लोगों से मतभेद बढ़ सकता है उपाय क्या करें ब्रशिक राशी वाले लाल रंग के फल का दान पंदरातारी को इस्तान करके किसी को करें बारी आगई अब धनु राशी की धनु राशी वालों को अपनी कारे छेत्र में खास करके जहां आप जॉब करते हैं वहाँ कोशिस करें कि किसी से ego clash ना हो, हंकार से बचना है, किसी से मतभेद ना बढ़ने पाए इस बात का ख्याल लखना है और काम के दौरान कोई भ्रह्म ना generate हो इसका ख्याल लखना है बाकि ऐसी कोई परिशानी नहीं इस ग्रहन से ऐसा कोई negative effect आपको नहीं मिलने वाला है उपाय क्या कर लें? जिससे आपको लाब होगा, आप इश्णान करके पीले रंग की मिठाई का दान किसी गरीब को करें पंदरह तारी को तो आपके लिए बहुत शुब होगा बारी आगई अब मकर राजशी की मकर राजशी वालों को इस सूरिक ग्रहन से बिल्कुल भी tension लेने की जरूरत नहीं है आप day to day अपनी जो activity कर रहे है उसी तरीके से करते रहिएगा कोशिस करें कि आलस से आपके उपर हावी ना होने पाए जो भी काम करना है प्लान बना करके करें तो आपके कारे सफल होगे उपाय क्या करना है प्रति दिन भगवान शिव को जल अरपित करें और नमा शिवाय मंत्र का जाप करें तो आपके लिए बहुत बढ़िया होगा बारी आ गई अब कुम्भ राशी की कुम्भ राशी वालों को विदेश से संबंधित काम बहुत सावधानी से करना है आगे आने वाले एक महिने तक विदेश से संबंधित कोई लेन देन कर रहे हैं तो बहुत अलर्ट होकर करेंगे और रिष्ते संभालने हैं रिष्ते ना बिगड़ने पाएं इस बात का ख्याल रखना है, रिस्तिदारों से किसी बात को ले करके उलजना नहीं है करियर के छेत्र में क्विक जॉब बदलने का डिसीजन आके आने वाले एक महिनों के अंदर नहीं लेना है शांत मन्द से फैसले करने है उपाय क्या करें, कुम राशी वाले इश्नान करके 15 अक्टूबर को किसी गरीब को एक किलो दूद का दान करें तो आपके लिए बहुत शुब होगा बारी आ गई अब मीन राशी की मीन राशी वालों के लिए ये ग्रहन कोई ऐसे निगेटिव इफेक्ट लेकर के नहीं आ रहा है बस आपको अपने मन को इस्तिर रखना है मन में बेचैनी ना बढ़ने दे लोगों से बहस ना करें शांत रहे, बात सुनिए, जो बात समझ में आती है उसका जवाब दीजे, जो नहीं समझ में आती है तो कोई बात नहीं डिसेग्री हो सकते हैं लेकिन उसे बढ़ाना नहीं है लड़ाई जग्रे में कनवर्ट नहीं करना है दूसरा हर काम सावधानी से करना है डबल चेक करना है इसके बाद फैसले करना है और कोई टेंशन लेने के आवश्यक्ता नहीं है अपने स्वास्त का ख्याल रखें अपना खान पान ठीक रखें उपाय क्या करें में राश्य वाले श्नान करके पीले रंग के फल का दान किसी गरीब को करें पंद्रहाग को भर को तो ये उपाय कर लिजे तो आपके टेंशन दूर हो जाएगी तो बारह राश्यों का हमने बताया फलित की गरहन का कैसा फल होगा ये गरहन भारत में नहीं दिखाई दे रहा है तो इसलिए भारत के लोगों को जादा गरहन के दौरान टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कोई भी गरहन के नियम भारत में लागू नहीं होगी लेकिन क्योंकि खगोली घटना है जोतिस के हिसाब से कन्या राशी में ये गरहन लग रहा है तो राशियों पर इसका असर होगा क्या कैसा असर होगा हमने आपको बताया तो एस्टो तक पर जुड़े रहे आगे भी आपको बहुत महत्पून जानकारिया मिलेगी नौरात्र में आप क्या करें शारदी नौरात्र का कैसे आप लाब उठाएं कैसे मादुर्गा की क्रपा प्राप्त करें उस पर भी हम कुछ वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे तो अब अश्य देखिएगा अब वक्त हो गया आपसे विदा लेने का नवस्कार